हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का CUET CONCEPT के इस ऑनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म पर। आज के सेशन में हम लोग बात करने वाले हैं कि जब आपका काउंसलिंग होने लगेगा, जैसे आप अभी अभी आपने जो है डीयू के लिए फेज 1 का रजिस्ट्रेशन हो सकता है आपने करवाया हो, साथ ही साथ अभी BHU का ओपन होगा, अलग अलग यूनिवर्सिटीज़ का जब ओपन होगा काउंसलिंग पोर्टल, तो वहां पर आपको काउंसलिंग कराना होगा और काउंसलिंग में बहुत सारे डॉक्यूमेंट्स की जरूरत पड़ती है। तो आज के सेशन में हम यही देखने वाले हैं कि आपको कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स की नीड होगी जो कि आपको पहले से ही अपने पास तैयार रखना है, ताकि आप डॉक्यूमेंट देने से या फिर कहें कि डॉक्यूमेंट सबमिट करने से मतलब गड़बड़ी ना करो। अपने पास अगर पहले से बना रहेगा डॉक्यूमेंट्स, मेनली कैटेगरी वाला दिक्कत आता है कैटेगरी सर्टिफिकेट के लिए, तो वो आपको बनवा करके रखना है। तो एक एक करके मैं डॉक्यूमेंट का लिस्ट आपको बता दे रहा हूं और आप इन सब लिस्ट को तैयार रखिएगा, क्योंकि भले ही अभी तक जो है आपका प्रोविजनल आंसर की भी नहीं जारी किया गया, ठीक है, आंसर की अभी तक जारी नहीं किया गया है। कई सारे वेरियस न्यूज आर्टिकल हम पढ़ रहे थे, उसमें ऐसा बताया जा रहा है कि नेक्स्ट वीक में जो है आपका लगभग, मतलब ये अभी जो वीक चल रहा है, नेक्स्ट वीक में मतलब 7-8 दिनों बाद आपका आंसर की आने की उम्मीद है, ठीक है, ऐसा हमने पढ़ा है, तो ऐसा बताया जा रहा है, हालांकि डेट नहीं दी गई है। और यह भी कहा जा रहा है कि जैसे ही मतलब नेक्स्ट वीक में आपका प्रोविजनल आंसर की आएगा, उसके 10 डेज बाद आपका जो है यहाँ पर क्या आ जाएगा, 10 डेज बाद आपका रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा। तो अभी आप समझ सकते हो कि अभी थोड़ा टाइम है, 10, 15, 20 दिन अभी टाइम है। इस बीच आपका जो है 15-20 दिन में आपका रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा। रिजल्ट जारी होने के बाद जो है कहीं ना कहीं BHU का भी रजिस्ट्रेशन शुरू होगा। तो इस बीच आपको जरूरी है कि आप जो है अपने सारे डॉक्यूमेंट्स अपना तैयार रखो अच्छे से, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर रखना। अब यहाँ पे देखते हैं डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड फॉर काउंसलिंग। तो काउंसलिंग के लिए कौन कौन सा डॉक्यूमेंट जो है यहाँ पे आपको रिक्वायर्ड होगा। दो चीजें होती हैं, देखो एक चीज तो होगा कि ऑनलाइन आपको बस काउंसलिंग जब आप चाहते हो, जैसे BHU का पोर्टल ओपन होगा तो वहां पर आपको मतलब भरना होता है, ठीक है, अपने बेसिक डिटेल्स और वो एकेडमिक डिटेल्स वो सारी चीजें, then आपको वहां पर अपना डॉक्यूमेंट्स फिल करना होता है। ये तो मतलब एक अलग प्रक्रिया। साथ ही साथ क्या होगा ना, एडमिशन प्रक्रिया में ही जब आपको मतलब सीट अलॉट हो जाएगा, फिर आपको एक जो है एक तरह से एडमिट कार्ड आपको जारी किया जाएगा कि आपको इस डेट पे फिजिकली यहाँ पर आना होगा वेरिफिकेशन के लिए। तो उस टाइम पे और जरूरी हो जाता है कि आपके पास जो है अपने ओरिजिनल डॉक्यूमेंट सब होने चाहिए। तो अभी देखो, देखिए कई बार क्या होता है कि आपको अगर अभी नहीं है तो अंडरटेकिंग भी भर दिया जाता है, ठीक है, अंडरटेकिंग आप ऑनलाइन काउंसलिंग में कर सकते हो। लेकिन जब आप यहाँ पर फिजिकली यहाँ पर अपियर हो गए तो आपको कहीं ना कहीं ओरिजिनल डॉक्यूमेंट आपको चाहिए होता है। तो अब देख लो, यहाँ पे एक बार देख लेते हैं। तो जरूरी बस इतना है कि सारे के सारे डॉक्यूमेंट्स आपके पास होने चाहिए। तो CUET का एडमिट कार्ड आपको लगेगा, ठीक है, स्कोर कार्ड भी आपको मांगा जाएगा। Then यहाँ पर देखो क्लास 10th और क्लास 11th का मार्कशीट आपके पास होना चाहिए, और जब फिजिकली यहाँ पर आओगे तो आपको यहाँ पर कहीं ना कहीं ओरिजिनल आपको मांगा जाएगा, ठीक है।
और कैटेगरी सर्टिफिकेट, तो कैटेगरी सर्टिफिकेट के बारे में बता दूं कि जो कैटेगरी सर्टिफिकेट होता है वो मांगा जाता है। जैसे अभी डीयू के बारे में हमने साथ पढ़ा था, वहां पर था कि आपको जो कैटेगरी सर्टिफिकेट होगा वो नए वित्तीय वर्ष का होना चाहिए, ठीक है, न्यू फाइनेंशियल ईयर में बना होना चाहिए, मतलब कि 1 अप्रैल से बना होना चाहिए, ठीक है। 1 अप्रैल से 31 मार्च होता है, तो ये 1 अप्रैल 2024 से बना होना चाहिए या फिर 1 अप्रैल 2024 के बाद का, ठीक है। तो यहाँ पर 1 अप्रैल का बना है या फिर आपका 2 अप्रैल का बना है तो आपका चल जाएगा, ठीक है। तो अभी अगर आपके पुराना बना हुआ है, मतलब 1 साल पहले का, 2 साल पहले का, तो आप जरूर ये इंश्योर करना कि आप एक बार नया जाकर के बनाना, ठीक है, न्यू बनवा लो। साथ ही साथ सेंट्रल लेवल का सर्टिफिकेट चाहिए, ठीक है, सेंट्रल लेवल सर्टिफिकेट ध्यान रखना। कई बार मैंने कहा है सेंट्रल लेवल का सर्टिफिकेट आपको बनवाना है, अगर स्टेट लेवल का बनवाओगे तो आपको जो है थोड़ी गड़बड़ हो जाएगी, यहाँ पर आपका एडमिशन होने में थोड़ा दिक्कत आ सकता है। तो यहाँ पर ध्यान रखना, अभी जाकर के बनवा लो अगर नहीं बनवाया तो। फोटो आपको कई सारे फोटोज लगेंगे, तो आप कम से कम 8-10 फोटो अपना निकलवा करके रखना। फिजिकल जब वेरिफिकेशन में आओगे तो काफी फोटोज की जरूरत पड़ती है। स्कैन सिग्नेचर, तो ये सिग्नेचर मांगा जाएगा अपलोड करने के लिए, तो आपको अपलोड कर देना होगा, ठीक है। अब साथ ही साथ अभी तो नहीं, मतलब अभी जब आप यहाँ पे ऑनलाइन जब आप करवाओगे ना, ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन जब होगा तो उस समय आपसे टीसीसीसी नहीं मांगा जाता है, बट कहीं ना कहीं जब आप फिजिकल वेरिफिकेशन के लिए आओगे, ठीक है, फिजिकली जब आप वेरिफिकेशन के लिए आओगे तो आपसे टीसी मांगा जाएगा, ओरिजिनल सीसी और माइग्रेशन भी मांगा जाएगा, ठीक है। तो ये भी अपना स्कूल से ही आपको मिलेगा, ले लेना। ध्यान रखना कि अगर आप दूसरे स्टेट में जाते हो पढ़ने तभी आपको माइग्रेशन देना होता है। सपोज करो कि मैं यूपी का रहने वाला हूं और मैं BHU में एडमिशन ले रहा हूं, तो मेरे से माइग्रेशन नहीं मांगा जाएगा। क्यों? क्योंकि मैं यूपी का ही हूं, तो यूपी के ही किसी यूनिवर्सिटी में कॉलेज में पढ़ रहा हूं, तो माइग्रेशन की नीड नहीं है। लेकिन अगर मैं मान लो कि यूपी का हूं, जा रहा हूं डीयू पढ़ने, ठीक है, डीयू में, तो डीयू में हमको भी माइग्रेशन देना होगा, ठीक है। तो कई बच्चे बिहार से आते हैं BHU में पढ़ने, तो आपको भी माइग्रेशन देना होगा, ध्यान रखना, ठीक है। तो दूसरे स्टेट में जब हम पढ़ने जाते हैं तो वहां पर हमको माइग्रेशन देना होता है। तो जो मेन चीजें थी यही थी, ठीक है। साथ ही साथ जब आप रजिस्ट्रेशन करवाओगे ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन, तो आपके पास एक मोबाइल नंबर होना चाहिए, ठीक है, अपना मोबाइल नंबर, साथ ही साथ ईमेल होना चाहिए। तो ये बहुत मैंडेटरी चीजें हैं, मोबाइल नंबर और ईमेल, इसी से आपका जो है यहाँ पर रजिस्ट्रेशन होता है। तो मतलब ये डॉक्यूमेंट में यही सारी चीजें थी, ठीक है। और जिनको भी कैटेगरी सर्टिफिकेट नहीं बने हैं, बाद बाकी तो आपको अवेलेबल हो ही जाएगा, लेकिन कैटेगरी सर्टिफिकेट कई बार बच्चे गड़बड़ करते हैं, तो उसको ध्यान रखना। मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। खुश रहिए और बस मेहनत करते रहिए।